हाँ बेटा, ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल है, पर आप मेरे को एक बात बताओ, 99% बच्चों को ये मुश्किल लगता है। यार आप भीड़ का हिस्सा थोड़ी ना हो, आप तो वो 1% हो जो मुश्किल को इजी बनाना जानते हैं, या फिर जो मुश्किल को ना मुश्किल नहीं समझते। सब कुछ माइंड से होता है ना, माइंड को बोलो इजी है, इजी लगेगा। तो यार आपको तो इस पर ग्रिप बना, जहाँ हर कोई बच्चा रुक जाता है तुम्हें तो वहाँ पे आगे बढ़ना है ना, तो तुम तो यूनिक हो ना यार। तो फिर क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार क्या है ऐसा इस क्वेश्चन में जो बाकी सारे बच्चे तो पीछे हो जाते हैं। Simrat and Bir are the partners in a firm sharing profit and losses in the ratio of three is to two. ठीक है, जो पहला वाला पार्टनर है वो ज़्यादा रिस्क में रहता है, ठीक है, ज़्यादा शेयर है, प्रॉफिट तो ज़्यादा है ही, लॉस भी तो ज़्यादा ही ले रहा होगा। ठीक है, ऑन 31st March मतलब क्लोजिंग, और ईयर दे दिया, एक पर्टिकुलर सेशन दे दिया मेरे को 19 कह रहा है, यानी कि 18 से स्टार्टिंग हुई होगी। ठीक है, 18 से 19 वाला सेशन है। After closing the books, books close करने के बाद इनकी कैपिटल्स स्टूड, एक स्टैंड लेती है फोर लाख एट्टी की अमाउंट सिक्स लाख की। अरे भाई बुक्स अगर क्लोज हो गई हैं फिर तो ये क्लोजिंग capital हुई, ठीक है ना, क्लोजिंग capital हो गई है दोनों की। अब क्वेश्चन में अगर आगे कहीं भी आईओसी के बारे में बात करेगा तो भाई ओपनिंग निकालना पड़ेगा, क्योंकि पूरे साल के अंदर जितना पैसा लगा रहता है ना बिजनेस के अंदर, मैं तो उस पर दे, देना जानता हूँ आईओसी, नॉट क्लोजिंग पे। ठीक है, नेक्स्ट आगे देख लेते हैं आप। ऑन फ़र्स्ट मे 2018, बेटा मैंने अभी क्या कहा था, फर्स्ट अप्रैल से, वो भी कौन सा 2018 का स्टार्ट हुआ होगा ईयर। ठीक है, इसकी क्लोजिंग भी होगी और क्लोजिंग की डेट हो गई, अगर अप्रैल से स्टार्ट होता है तो 31 March, पर ईयर बदल जाएगा यहाँ 19। अब एक डेट के बारे में बता रहा है यार, कह रहा है फ़र्स्ट मे 2018, यानी कि कहीं अप्रॉक्स यहाँ पर आ जाएगी, फ़र्स्ट मे अप्रैल मई, हाँ ठीक है, मई एक महीने का गैप आ गया, और 2018। 19 के बारे में बात करता तो शायद वो मार्च के बाद आता मई, ठीक है भाई, तो मतलब हमारे ईयर के बीच में ही बात कर रहा है ये। फ़र्स्ट मे को चेक कर लेते हैं इसने क्या करा है। सिमरत जो है ना, मतलब पहला वाला पार्टनर, उसने इंट्रोड्यूस कर ली एडिशनल capital, और ज़्यादा पैसा लगाया, कितने का, रुपीज वन लाख ट्वेंटी एडिशनल capital लगा दी। अच्छा एक ऐसे ही बता देता हूँ, इस क्वेश्चन के अंदर ना एक पार्टनर पैसा लगाएगा और दूसरा निकालेगा ऑन अ पर्टिकुलर डेट। जब दूसरा वाला, जैसे पहले वाले ने लगाए और दूसरा वाला निकाल लेगा, विड्रॉ कर लेगा, एक डेट आएगी फिर से, उसमें ये पहले वाला निकालेगा और दूसरा वाला लगाएगा।
किसी के माइंड में ऐसा आ रहा है कि सर ये ऐसा क्यों कर रहा है कि एक निकाल लेता है जैसे ही बिजनेस से दूसरा डाल देता है फटाफट, क्यों? ताकि बिजनेस की ग्रोथ पर फर्क ना पड़े, एकदम कैश डाउन ना हो जाए। आज मैं निकाल रहा हूं तो मेरी Partnership इतनी स्ट्रांग है वो कैश भर देगा बिजनेस में, तो भाई इक्वल हो जाएगा ना कैश। जब मेरे को नीड थी तो मैंने निकाला पर उसने डाला, ठीक है। समझ पा रहे हो आप विड्रॉल और एडिशनल capital किस हिसाब से चल रही है? तो एक तो एडिशनल लगा रहा है तो दूसरा निकालेगा। आगे देख लेते हैं, वन लाख ट्वेंटी कह रहा है एंड Bir जो दूसरा है वो विड्रॉ कर रहा है 60,000 फ्रॉम हिज capital. इसका मीनिंग हो गया भाई वो capital विड्रॉन कर रहा है। Capital विड्रॉन का मीनिंग क्या हो गया भाई? जो पैसा लगाया उसी को निकाल लिया, जो पैसा लगाया यानी कि capital उसी को निकाल लिया। पर हाँ, इस capital को लगाकर आप ग्रोथ देते फर्म को, फिर निकालते, जो profit कमाते हो उसे ड्राइंग्स कहते हैं अगेंस्ट profit. ये ड्राइंग्स अगेंस्ट capital है, ठीक है। ऑन फ़र्स्ट October, अब एक और डेट दे दी इसने फ़र्स्ट October. मैंने आपसे क्या कहा था, एक लगाएगा दूसरा निकालेगा, एक निकालेगा तो दूसरा लगाएगा, तो उसके लिए डेट भी तो चाहिए कि दूसरी। तो फ़र्स्ट October 2018 की भी कुछ ट्रांजैक्शन है इसकी। अब की बार आ, मोदी सरकार नहीं, एक सेकेंड, फ़र्स्ट October 2018, हाँ Simrat ने ना विड्रॉ कर लिया भाई, टू लाख फोर्टी निकाल रहा है भाई अब की बार। ये कौन, पहला वाला पार्टनर ये विड्रॉ कर रहा है अब की बार, पहले इसने लगाया था। और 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 Bir ने इंट्रोड्यूस कर दी, तभी पैसा जोड़ दिया इसने कि भाई तू निकाल यार मैं लगा दूंगा 3 लाख रुपए, ठीक है। अब आपको पता ही है जो अमाउंट फ्लक्चुएट हो रही है ना, तो इंटरेस्ट भी यार फ्लक्चुएट हो जाएगा यार। स्टार्टिंग से एंडिंग तक कोई एक फिक्स अमाउंट तो रही नहीं बिजनेस में जो मैं एक फिक्स रेट से लगा दूं इंटरेस्ट, नहीं, रेट तो फिक्स रहेगा, टाइम पीरियड वेरीज करेगा। मतलब कि 1 अप्रैल से देखना पड़ेगा 1 मई तक, यानी कि 1 महीने का इंटरेस्ट। 1 मई से 1 अक्टूबर तक कितना capital रहा उसका इंटरेस्ट, यानी कि शायद मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर तो स्टार्ट हुआ नहीं, यानी कि 5 महीने का। यहाँ से यहाँ तक का टाइम बीइंग 5 मंथ्स, शुरू वाला 1 मंथ्स। अक्टूबर से 31 March पे आ जाते हैं। कैलकुलेट कर लो या तो, या तो सबसे बढ़िया तरीका भाई पहले वाले का 1 मंथ्स, दूसरे वाले का 5 मंथ्स, टोटल कितना आता है 6। पूरा ईयर कितने का होता है, पूरा ईयर कितने का होता है 12, 6 माइनस कर दो यानी कि 6 महीने का लगेगा। नहीं तो कैलकुलेट कर लो, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, 6 महीने का लगेगा एंड पे। जो भी इनकी कैपिटल्स होंगी उस पर। तो मेन ना मेरे को आईओसी निकालना है, interest on capital on a different dates of different amounts, ठीक है। आगे देख लेते हैं वैसे क्वेश्चन।
Subsequently नहीं, आईओसी अलाउ करना है 6% पर एनम। Subsequently it was notice, ये पाया गया कि ना भाई आईओसी हैड बीन omitted, ये तो भूल ही जाते हैं कुछ ना कुछ, आईओसी नहीं दिया हमने। कह रहा प्रॉफिट फॉर द ईयर, इस पर्टिकुलर सेशन का कितना था, टू लाख फोर्टी था, तो उससे मतलब नहीं है वैसे यार, बता दूंगा बाकी। और partners की ड्राइंग दे दी वन लाख ट्वेंटी और सिक्सटी, यार ड्राइंग्स दे दी तो वो ओपनिंग से क्लोजिंग में जाते टाइम लेस हो गई होगी ड्राइंग्स, तो उस पर इंटरेस्ट नहीं लगेगा क्योंकि पार्टनर ने तो ड्राइंग्स कर ली। पर आपको ये भी पता है कि सर फ्लक्चुएशन में तो आती है ड्राइंग्स, एक ऐसा अकाउंट जिसमें सब कुछ आ जाए, सारी ट्रांजेक्शन रिलेटेड टू कैपिटल, तो वो तो फ्लक्चुएशन है क्योंकि वहाँ अमाउंट फ्लक्चुएट हो जाती है, तो वहाँ तो लूँगा ड्राइंग्स। पर एक मेथड होता है फिक्स वाला, उसमें ड्राइंग्स नहीं आती। वही फिक्स वाला मेथड यार जिसमें दो अकाउंट बनते हैं, पहले वाले को फिक्स के लिए बनाता हूँ, दूसरे वाले को करंट अकाउंट के लिए। इसमें ड्राइंग्स नहीं आती पहले वाले में, ड्राइंग्स आने लग गई तो अमाउंट फिर से फ्लक्चुएट हो जाएगा। इसमें तो कैपिटल विड्रॉन आता है, तो वो तो लोगे आप, ड्राइंग्स तो दूसरे वाले में आता है, करंट वाले में, ठीक है ना। तो बेटा दो मेथड से करवाएगा ये क्वेश्चन, पहला पार्ट है इसका फिक्स, दूसरा फ्लक्चुएटिंग। अभी सब कुछ छोड़ो, बस कैपिटल देखते हैं क्या क्या रहने वाली है। यहाँ से बस आप लोग थीम समझ लेना, एक फर्स्ट अप्रैल ओपनिंग, एक क्लोजिंग, बीच में ना कोई स्पेसिफिक डेट है, ज़्यादा नहीं है, दो हैं, उसमें इसने कुछ अप डाउन करा है। मैं सिर्फ एक पार्टनर के बारे में बात करूंगा, पहला वाला पार्टनर, जो वैसे नेम है उसका Simrat, पर मैं अपनी वीडियो में बोलूँगा सिम्मी प्यार से, ठीक है। तो एडिशनल कैपिटल तो ठीक है वन लाख ट्वेंटी लगा दी और विड्रॉ करिए टू लाख फोर्टी, तो कम हो जाएगी या बढ़ जाएगी। और ये क्लोजिंग, ओपनिंग नहीं पता मेरे को, चलो ओपनिंग पर पहले पहुंच जाते हैं। ओपनिंग पर तो पहुंचते कैसे हैं यार, कैलकुलेशन तो फोर लाख एट्टी से ही करोगे, क्लोजिंग में ये है, ये क्लोजिंग है। अच्छा ड्राइंग्स को कंसीडर इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि फिक्स वाले से करा रहा हूँ। अब यार आपको पता है फिक्स में ना पहला वाला जो अकाउंट बनता है वो मुझे फिक्स चाहिए होता है, तो उसमें ड्राइंग्स नहीं लिखते, वो तो करंट में आता है, तो ड्राइंग्स को इग्नोर कर दो। और सेकंड फोर लाख एट्टी से स्टार्टिंग करी यार, जो रिवर्स जाना है ना मेरे को, एडिशनल लगाई थी मैंने तो बढ़ गया होगा यहाँ पर, तो अब लेस कर दो वापस जाने के लिए। एडिशनल लगाई वन लाख ट्वेंटी, सर इसे फॉर्मेट पर बताना है भाई पूरा बढ़िया करके। ये लेस कर दी थी, मेरे को वापस जाना है, अब ऐड करनी पड़ेगी क्योंकि लेस हुई हुई है इसमें से, तो ऐड कितना करूं भाई, टू लाख फोर्टी कर दो। नेट इफेक्ट देखा करो आप लोग, प्लस माइनस मत करना, माइनस प्लस माइनस होता है। ट्वेंटी फोर में से ट्वेल्व जाएगा, वन, वन लाख ट्वेंटी आएगा, पर साइन किसका आने वाला, प्लस का, तो प्लस हो जाएगी अमाउंट वन लाख ट्वेंटी। तो यार ये अमाउंट आ गई सिक्स लाख रुपीस। सर ये कैसा आ गया, चार लाख अस्सी में एक बार माइनस करूंगा एक लाख बीस और एक बार प्लस करूंगा उसका डबल, उससे बढ़िया है प्लस कर दूं वन लाख ट्वेंटी, बाकी आप लोग करके देख लेना। सिक्स लाख रुपीज आ गई ओपनिंग capital, छः लाख रुपए की जब capital, जब ड्राइंग्स नहीं है। हाँ पर कुछ एडिशनल है और कुछ capital विड्रॉन है तो ये बन रहा है। तो अब यार तुम्हें ना कैलकुलेशन करनी है आईओसी की। अब बहुत सिंपल है, फर्स्ट अप्रैल से फ़र्स्ट May तक ही इंटरेस्ट लगेगा। सबसे पहले किस पर लगेगा? ये छः लाख पर। ये छः लाख कितने महीने, कितने साल रहे हैं, कितने महीने रहे हैं फर्म में? मेरे हिसाब से सिर्फ एक महीने के लिए रहा है, उसके बाद तो अमाउंट चेंज हो गई होगी ना, जब इसने एक लाख बीस लगा दिए होंगे वापस से बिजनेस में। तो आप क्या करना, रुपीज सिक्स लाख पे रेट कितनी दे रही है इन्होंने, सिक्स परसेंट, सिक्स परसेंट लगाओ। ये सिक्स परसेंट पर एनम है, पूरे साल की रेट है, पूरे साल का मत दे देना इस पर इंटरेस्ट, क्योंकि पूरे साल नहीं रही है अमाउंट। चेक करो कितने साल, कितने टाइम रही है, सिर्फ वन मंथ के लिए, तो वन मंथ का दो, फिर प्लस कर देंगे। अब अमाउंट आ जाओगे, यहाँ पर कितनी अमाउंट आएगी यार, छः लाख थे, एक लाख बीस मैंने और लगा दिए, और इन्वेस्ट कर दिया, तो वो सेवन लाख ट्वेंटी हो गया होगा, सात लाख बीस, ठीक है, seven lakh twenty first May को हो गया होगा ये, क्योंकि फ़र्स्ट May को ही तो लगाया पैसा। तो फ़र्स्ट May से फ़र्स्ट October मैंने कहा था कितने महीने बैठेंगे, पाँच महीने, उस पर लगा लेते हैं। तो प्लस के बाद आप लोग क्या लिखने वाले हो वो बता देता हूँ। अमाउंट अब कितनी बन गई, सेवन लाख ट्वेंटी, मल्टीप्लाई, रेट वही सिक्स परसेंट पर पूरे साल की होती है, ये पूरे साल बिजनेस में पैसा रहा नहीं, ये तो फाइव परसेंट रहा है। ये सब ऐड होगा भाई, ये सारे केसेस हमारे ऐड हो जाएंगे। नेक्स्ट, चलो नेक्स्ट देख लेते हैं। Next amount seven lakh twenty, seven lakh twenty हो गई थी यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद अमाउंट एक अक्टूबर को चेंज हो गई भाई, दो लाख चालीस निकाल लिए इसमें से यार, सात लाख बीस में से जब तुम निकाल लोगे टू लाख फोर्टी, तो चेक कर लेते हैं कितना बचेगा। ये हो गया हमारा भाई फोर एट्टी, फोर लाख एट्टी आएगा। और देखो आना भी चाहिए, जब अमाउंट निकाल ली होगी तो चार लाख अस्सी तो चला होगा, फिर एंड में ये रहा फोर लाख एट्टी। एक मई को मेरे सात लाख बीस हो गए थे, फ़र्स्ट October को फिर से फ्लक्चुएशन हुई, लेस कर दो, फ़र्स्ट October तक था सात लाख बीस ही, पर मैंने कितना हटा दिया टू लाख फोर्टी, तो कितना बच गया फोर लाख एट्टी पर लगाओ, कितने महीने का बताया था एंड में, सिक्स मंथ का, जो कि आप लोगों को पहले से ही पता है। तो फोर लाख एट्टी मल्टीप्लाई सिक्स बाय हंड्रेड और मल्टीप्लाई कितना होगा सिक्स बाय ट्वेल्व। तो ये हमारा यहाँ से कैलकुलेशन कर लेना, मतलब इन तीनों को ऐड करना, ये जो तीनों कंडीशंस हैं, ये जो तीनों है ना हमारे कैलकुलेशंस, इनको ऐड करना, Simrat का निकल जाएगा, Bir वाला आपको खुद निकालना है। पर हाँ फ्लक्चुएटिंग में कैसे होगा वो मैं कराऊंगा, फ्लक्चुएटिंग अभी एक पार्टनर का करा दूंगा, दूसरा वाला आप करोगे। वाले की कैलकुलेशन कुछ इस तरह से होगी, आप कैलकुलेट कर लेना।